This Navratri season let's make our vrat wala dosa. तो सबसे पहले हमने साबूदाना लिया है वन फोर्थ कप और इसको हमने ड्राई रोस्ट कर लेना है अच्छे से पाँच मिनट तक के लिए। एक ग्राइंडर लेंगे, उसमें हम डालेंगे एक कप हमारे सामक के चावल, साबूदाना और इसको हमने एक पाउडर फॉर्म में मिक्सी कर लेना है। जब ये मिक्सी हो जाएगा, हमने इसको ट्रांसफ़र करना है एक मिक्सिंग बाउल में। उसके बाद हमने इसमें डालनी है बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, अदरक और धनिया। उसके बाद हमने इसमें दही भी डालना है। यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच दही डालेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे स्पाइसेस, सेंधा नमक और मैंने यहाँ पे जीरा डाला है। फिर इसके बाद हमने इसमें डालना है पानी। पहले हम एक कप पानी डालेंगे और इसको अच्छे से विस्क कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने दो कप पानी डाला है ताकि इसकी पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बन जाए। तो आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको रेस्ट होने देंगे हम पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए। फिर उसके बाद हमने ग्रिडल को अच्छे से गर्म करना है या डोसा तवा भी आप ले सकते हैं। इसमें हम पोर करेंगे हमारा बैटर। इसको थोड़ा गर्म होने देंगे और फिर इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और आप देख सकते हैं कि हमारा सामक डोसा अब रेडी है। एंजॉय।